सबसे पहले बच्चे का क्या आ रहा है, हेड। यहाँ से चेक करते हैं वेजाइना में हम हाथ डाल के अपने के बाद बच्चा पूरा आउट हो जाएगा। बच्चे को कहाँ रखना है, माँ के पेट पे रखना है। Hello friends, welcome back to my YouTube channel Varsha nursing classes. आज का हमारा टॉपिक है लेबर या फिर Delivery. तो आज हम इस video में जानेंगे कि normal delivery क्या होती है, कैसे होती है, कितना समय लगता है normal delivery में, पहले बच्चा आउट होता है फिर प्लेसेंटा आउट होता है, कितनी स्टेजेस होती हैं, वो सारी चीज़ें हम इस video में डिटेल से स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले देखिए क्या है पूरा, जब लेबर शुरू हो जाती है, मतलब लेबर कब शुरू होती है, लेबर पेन स्टार्ट होते हैं, ठीक है। तो लेबर पेन भी हमारे दो टाइप्स के होते हैं, फॉल्स लेबर पेन, एक ट्रू लेबर पेन, ठीक है। तो सारी चीज़ हम इसमें डिटेल से एक एक पॉइंट को पढ़ेंगे कि स्टेज कितनी होती है, ठीक है, कौन कौन सी स्टेप में, स्टेज में क्या क्या स्टेप्स होते हैं, बेबी का जो हेड है वो कब आउट होता है, हेड के बाद फिर एंटीरियर शोल्डर कब आता है, पोस्टीरियर शोल्डर कब आता है, प्लेसेंटा कब रिमूव करते हैं, वो सारी चीज़ हम इसमें डिटेल से स्टडी करेंगे। कितनी स्टेज होती हैं, ठीक है, तीन स्टेज होती हैं, एक्टिव स्टेज कौन सी होती है, पीवी कैसे करते हैं, सारी चीज़ के बारे में हम डिटेल से स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि लेबर या फिर Delivery क्या होता है, ठीक है। तो it is a series of event which is occur during the child birth. जब बच्चे का जन्म होता है तो ऐसा नहीं है कि लेडीज गई और बच्चे का जन्म हो गया, नहीं, ये क्या है, एक सीरीज ऑफ इवेंट है। इसमें बहुत सारे स्टेप बाय स्टेप इवेंट्स होते हैं, तब जाके एक बच्चे की Delivery होती है, बच्चे का जन्म होता है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है, लेबर और delivery is completed into three stage. इसमें कितनी स्टेज होती है, तीन स्टेज होती है, ठीक है। कौन कौन सी, फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज और थर्ड स्टेज। अब हम इन तीनों स्टेज को डिटेल से स्टडी करेंगे, एक एक पॉइंट वाइज पढ़ेंगे, ठीक है, कि फर्स्ट स्टेज में क्या होता है, सेकंड स्टेज में क्या होता है और थर्ड स्टेज में क्या होता है। वैसे तो मेनली हमारी स्टेज तीन होती हैं, ठीक है, पर कहीं कहीं पे चार भी स्टेज होती हैं। फोर्थ स्टेज में हम पेशेंट को ऑब्जर्वेशन में रखते हैं, ठीक है। सब कुछ ठीक ठाक होने के बाद, बच्चा डिलीवर होने के बाद, प्लेसेंटा डिलीवर होने के बाद हम जो मदर है और बच्चा है उसको ऑब्जर्वेशन में रखते हैं, ठीक है। तो फोर्थ स्टेज हमारी वो हो जाती है। तो अगर आप मेडिकल फील्ड से हैं तो भी आपको जनरल नॉलेज होनी चाहिए कि भाई Delivery कैसे होती है, कितनी स्टेज होती है, normal delivery कैसे होती है, ठीक है, सारी चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो इस video को बिना स्किप करे देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, video को लाइक कीजिए, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं हम, कितनी हमारी तीन स्टेज होती हैं। अब तीनों स्टेज में सबसे पहले होता क्या है वो समझते हैं। तो हमारी जो फर्स्ट स्टेज है, ठीक है, उसमें क्या करते हैं, in this stage cervix dilate and start labour pain.
सबसे पहले सर्विक्स क्या होती है, ठीक है, जो हमारे मेडिकल फील्ड से नहीं भी हैं स्टूडेंट्स, ठीक है, तो उनको मैं बता दूं सर्विक्स का मतलब होता है बच्चेदानी का मुंह, ठीक है। जो यूट्रस होता है, यूट्रस की जो बाहरी लाइनिंग होती है उसको हम सर्विक्स बोलते हैं। तो जब सर्विक्स, जब लेबर पेन स्टार्ट नहीं होते उससे पहले सर्विक्स क्या होती है, बंद होती है, ठीक है। जो बच्चेदानी का मुंह है वो बंद होता है। फिर धीरे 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 जो हमारी फर्स्ट स्टेज होती है उसमें बच्चेदानी का मुंह खुलना स्टार्ट होता है, मतलब सर्विक्स का डायलेट होना स्टार्ट होता है, तभी से लेबर पेन स्टार्ट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं, देखिए ये रही, ये क्या है, ये हमारा यूट्रस है, ठीक है, बच्चेदानी है, और ये क्या है, बिल्कुल इसकी सर्विक्स, क्लियर है। तो, तो फर्स्ट स्टेज में क्या कह रहा है, cervix relax causing it to dilate and thin out. Cervix पहले तो क्या थी, रिलैक्स थी, जैसे जैसे लेबर पेन स्टार्ट हुए सर्विक्स में क्या आने लगा, खिंचाव आने लगा। खिंचाव के कारण जो सर्विक्स है वो पतली होनी स्टार्ट हो जाएगी, प्लस फैलना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो जो हमारी फर्स्ट स्टेज है उसमें सर्विक्स का फैलना, ठीक है, तो वो हमारी किस स्टेज में होगी, फर्स्ट स्टेज में। सर्विक्स कितनी, जीरो सेंटीमीटर से लेके टेन सेंटीमीटर तक, ठीक है, जो नॉर्मल होती है, अगर टेन सेंटीमीटर तक फैल जाती है तो उसमें हमारा क्या है, बेबी डिलीवर हो जाता है। तो जो मैक्सिमम है वो कितनी है, टेन सेंटीमीटर सर्विक्स का डायलिटेशन। तो हमारी फर्स्ट स्टेज है उसमें पेशेंट, उस स्टेज में क्या होगा, सर्विक्स का डायलिटेशन होगा और उसको लेबर पेन स्टार्ट हो जाएंगे। कभी-कभी हमारे पास पेशेंट ऐसी आती हैं कि प्राइमी होती हैं, प्राइमी का मतलब जो पहली बार प्रेग्नेंट हुई हैं, ठीक है। जो मल्टी होती है, मल्टी ग्रेविडा बोलते हैं उनको, जो दो तीन बार उनके प्रेगनेंसी कंसीव हो चुकी है या फिर चाइल्ड बर्थ कर डिलीवरी कर चुकी हैं, ठीक है। तो जो मल्टी ग्रेविडा होती हैं उनको तो पहले से पता होता है कि ये ये कंडीशन होने वाली है, ठीक है, तब हमें हॉस्पिटल जाना है या फिर हमारे अब लेबर पेन स्टार्ट हो गए। लेकिन जो प्राइमरी ग्रेविडा होती है उसमें टाइम भी ज़्यादा लगता है और उसको पता नहीं रहता कि मुझे किस टाइम पे हॉस्पिटल जाना चाहिए, ठीक है। उसको क्या होता है, उसके थोड़े से भी पेन स्टार्ट होते हैं, कमर में उसको दर्द पेन स्टार्ट होते हैं, उसे लगता है ये तो मेरे लेबर पेन स्टार्ट हो गए और वो हॉस्पिटल आ जाते हैं, ठीक है। लेकिन उस टाइम पे क्या होता है, उनकी सर्विक्स बिल्कुल भी डायलेट नहीं होती है, ठीक है। जो इंटरनल ओस है वो क्लोज्ड रहता है, बंद रहता है, तो उस कंडीशन में हम नहीं कर सकते कुछ भी जब तक लेबर पेन स्टार्ट नहीं हो जाते, ठीक है, तब तक सर्विक्स का डायलिटेशन नहीं हो सकता। तो फर्स्ट स्टेज में जो प्राइमी ग्रेविडा है, ठीक है, अभी हम नेक्स्ट फर्स्ट स्टेज के बारे में भी डिटेल से पढ़ेंगे कि कितना टाइम लगता है प्राइमी ग्रेविडा में और मल्टी ग्रेविडा में कितना टाइम लगता है, ठीक। सेकंड स्टेज में क्या हुआ, in this stage baby birth. Second stage में जो बच्चा है वो बाहर आएगा, आउट होगा, ठीक है।
जो यूट्रस में था वो बच्चा अब क्या आएगा, आउट होगा, बाहर होगा, ठीक, सेकंड स्टेज में। थर्ड स्टेज में क्या होगा, in this stage delivery of placenta. Placenta क्या है, आवल नाल जिसको बोलते हैं, बच्चे को वहीं से ऑक्सीजन, ब्लड सप्लाई, सारी चीज बच्चे को वहीं से मिल रही होती है, ठीक है। तो वो प्लेसेंटा क्या होगा, थर्ड स्टेज में प्लेसेंटा रिमूव होगा। क्लियर। अब आ जाते हैं हम फर्स्ट स्टेज, जो हमारी पहली स्टेज है। तो पहली स्टेज में हमने क्या पढ़ा, in this stage cervix dilate 10 centimetre, ठीक है। हमारी जो सर्विक्स है वो कितनी हो जाएगी, 10 सेंटीमीटर तक डायलेट हो जाएगी। सर्विक्स स्टार्ट थिनिंग, पतली होना स्टार्ट होगी। क्यों होगी भाई, लेबर पेन स्टार्ट हो गए, जो सर्विक्स है वो खिंचना स्टार्ट होगी। जब कोई भी चीज खिंचती है तो पतली होगी, ठीक है। तो सर्विक्स भी कैसे होनी हो जाएगी, पतली होना स्टार्ट हो जाएगी। This is the longest stage, ये सबसे लंबी स्टेज होती है, ठीक है। This stage complete 12 to 19 hours, 12 से 19 घंटे लगते हैं। किसमें, प्राइमी ग्रेविडा में। प्राइमी ग्रेविडा जो पहली बार प्रेग्नेंट हुई हो, पहली बार चाइल्ड बर्थ कर रही हो, मतलब बच्चे की डिलीवरी पहली बार कर रही हो, ठीक है। तो उसमें टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है, ठीक। तो इसमें यही कह रहा है कि ये जो है सर्विक्स, ठीक है, इस टाइम पे क्या है, रिलैक्स है। जब इसमें लेबर पेन स्टार्ट होंगे तो इसमें क्या होगा, खिंचाव महसूस होगा, खिंचाव के कारण ये पहले पतली पड़ेगी, ठीक है, फिर डायलेट होगी, तो उसमें टाइम तो लगेगा। अब यही चीज़ मल्टी ग्रेविडा में थोड़ा जल्दी हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है कि भाई जो हमारी फर्स्ट स्टेज है, in this first stage two main phase occur. इसके अंदर भी दो मेन फेज होती हैं, तब पूरा प्रोसेस कंप्लीट होता है। अभी हमने फर्स्ट पढ़ा कि 1 से लेके 10 सेंटीमीटर तक डायलेट हो जाती है, लेकिन ये दो स्टेप में डायलेट होती है, ठीक है। तो फर्स्ट क्या है हमारा, लेटेंट फेज। लेटेंट फेज क्या है, इनिशियल फेज, स्टेज 1 का इनिशियल फेज है, ठीक है। इसमें क्या होगा, in this phase cervix dilate 1 to 4 centimetre. जो सर्विक्स है, जो बच्चेदानी का मुंह है, वो 1 से 4 सेंटीमीटर ही खुलेगा। कौन सी फेज में, लेटेंट फेज में, ठीक है। स्टार्ट माइल्ड कॉन्ट्रेक्शन, ठीक है। अभी यहाँ पे एकदम तेज तड़क धड़क वाले दर्द नहीं आ रहे, कितने हैं, माइल्ड कॉन्ट्रेक्शन है, ठीक है। माइल्ड मतलब हल्के दर्द हैं, ठीक है। Every five to thirty minutes for thirty to forty seconds. अब जैसे जैसे दर्द बढ़ने स्टार्ट होते हैं तो उनकी जो इंटेंसिटी है, ठीक है, वो इंक्रीज हो जाती है। पहले जो दर्द थे वो हर आधा घंटे में आ रहे थे, 10 सेकेंड या 20 सेकेंड के लिए आ रहे थे। अब जो दर्द है वो हर 5 या 10 मिनट में आ रहे होंगे और ज़्यादा टाइम के लिए आ रहे होंगे, ठीक है, जैसे कि 30 से 40 सेकंड के लिए आ रहे होंगे, ठीक। अब ये जो स्टेज है वो कितने टाइम चलेगी, this phase extend 4 to 8 hours. कितने टाइम के लिए चलेगी, 4 से 8 घंटे के लिए ये फेज चलेगी। तो इसमें कितना बच्चेदानी का डायलेटेशन होगा, 1 से 4 सेंटीमीटर। अच्छा, अब एक चीज़ और है, एक चीज़ और है, हम कैसे पता चलाएं, पता करेंगे कि भाई अब दो सेंटीमीटर हो गया, चार सेंटीमीटर हो गया या फिर दस सेंटीमीटर हो गया। तो हम क्या करते हैं, हम PV Examination करते हैं, ठीक है। PV Examination क्या, पर वेजाइना, ठीक है, वेजाइना के थ्रू हम फिंगर्स को इंसर्ट करते हैं और पीवी करते हैं, ठीक है। पीवी में ये बच्चे का हेड है, ये क्या है, सर्विक्स, ठीक है, इसी को हम क्या बोल रहे हैं, सर्विक्स। तो हम यहाँ से चेक करते हैं, वेजाइना में हम हाथ डाल के अपने उंगलियों से चेक करते हैं पर वेजाइना कि भाई कितनी हमारी उंगली इंसर्ट हो रही है, ठीक है। उस हिसाब से हम किस में चेंज कर देंगे इसको, सेंटीमीटर। कैसे चेंज करेंगे, अगर हमारी वन फिंगर इंसर्ट हो रही है, ठीक है, तो वन सेंटीमीटर। अगर हमारी दोनों इंसर्ट हो रही हैं, ठीक है, और टाइट हो रही हैं, तो हमारा कितना हो जाएगा, थ्री सेंटीमीटर। अगर हमारी टू है और हल्की सी लूज है तो कितना हो गया हमारा, फोर सेंटीमीटर। इससे हम आइडिया लगा रहे हैं, ठीक है, कि भाई जो सर्विक्स का डायलिटेशन है वो कितना हो चुका है, ठीक। फिर है सिक्स सेंटीमीटर, अगर टू फिंगर हल्की सी लूज है हमारी तो कितना है, सिक्स सेंटीमीटर, ठीक। सेवन सेंटीमीटर, टू फिंगर थोड़ा सा और ज़्यादा लूज हो गया तो सेवन सेंटीमीटर, और अगर पूरा ही एंगल बन रहा है तो कितना है, टेन सेंटीमीटर। तो फिंगर्स के अकॉर्डिंग हम पता कर सकते हैं कि सर्विक्स का कितना डायलिटेशन हो रहा है या बच्चादानी का मुंह कितना खुल रहा है, ठीक है। प्राइमी ग्रेविडा होती हैं, जो पहली बार प्रेग्नेंट हुई होती हैं महिलाएं, उनमें धीरे धीरे ग्रोथ प्रोग्रेस होती है, ठीक है। तो उनमें डेढ़ सेंटीमीटर पर आवर से जो सर्विक्स है वो डायलेट होती है, और मल्टी ग्रेविडा में एक सेंटीमीटर पर आवर भी प्रोग्रेस होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए इस तरीके से जो पहली स्टेज है हमारी, ठीक है, पहली स्टेज में क्या था, पेशेंट अनडायलेटेड, अनडायलेट सर्विक्स है, सॉरी, पहली स्टेज डायलेटेशन इसमें क्या हो रहा है, बिल्कुल बंद थी, जो हमारा सर्विक्स है वो बिल्कुल क्या थी, बंद है। और यहाँ पे देखो हमारे जो डायलिटेशन है वो फुल हो गया, टेन सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। तो ये हमारा किस में हो रहा है, फर्स्ट स्टेज में, ठीक। सेकंड स्टेज में क्या हो रहा है, बेबी का बर्थ हो रहा है, बच्चे का जन्म हो रहा है। किस तरीके से, सबसे पहले वो क्या होगा, हेड आएगा, हेड आउट होगा, ये क्या हो गया, हेड आउट हो गया। हेड के बाद उसके शोल्डर निकलेंगे, ठीक है, एंटी पहले पोस्ट पहले एंटीरियर शोल्डर, ठीक है, आगे वाला शोल्डर निकलेगा, फिर पोस्टीरियर शोल्डर, फिर पूरा का पूरा अम्बिलिकल कॉर्ड के साथ बच्चा बाहर आउट होगा। उसके बाद प्लेसेंटा को रिमूव करेंगे, क्लियर। तो अब आ जाते हैं इसकी सेकंड स्टेज। सेकंड स्टेज कौन सी है इसकी, एक्टिव एंड Transition phase. अभी हम क्या पढ़ रहे हैं कि हम फर्स्ट स्टेज के ही जो फेजेस हैं उसको पढ़ रहे हैं। तो जो फर्स्ट फेज थी हमारी क्या थी, लेटेंट फेज, जिसमें कि जो सर्विक्स का डायलिटेशन था वो कितना था, 1 से 4 सेंटीमीटर। अब सेकंड में आ जाते हैं एक्टिव एंड ट्रांजिशन फेज में क्या होगा, in this phase cervix completely dilate, कितना हो जाएगा, 10 सेंटीमीटर हो जाएगा इसमें, ठीक है। Pregnant female has high contraction, इसमें तेज तेज दर्द आने स्टार्ट होंगे उसको, ठीक है। कितना, एवरी 2 टू 3 मिनट, 2 से 3 मिनट में आएंगे दर्द, पर लेकिन कैसे आएंगे, लंबे, 30 से 90 सेकंड्स के लिए आएंगे, ठीक है। उसमें क्या हो रहा था, उसमें 5 से लेके आधा घंटे के बीच में आ रहे थे, मतलब आधा घंटे में आ रहे थे, पर कितने, 30 से 40 सेकंड के लिए आ रहे थे। इसमें हर 2 से 3 मिनट पे आ रहे हैं, कितनी देर के लिए, 30 से 90 सेकंड्स के लिए, मतलब टाइम ड्यूरेशन बढ़ गया ना, इंटेंसिटी बढ़ रही है दर्दों की, ठीक है। This phase complete in 2 to 3 hours, ये 2 से 3 घंटे में कंप्लीट हो जाएगी। तो जो हमारी फर्स्ट स्टेज है उसमें भी हमारे 2 फेज होते हैं। पहली फेज में 1 से 4 सेंटीमीटर खुलेगी, बाकी के में 4 से 10 सेंटीमीटर खुलेगी। क्लियर हुआ, ठीक है। जो पहली लेटेंट फेज थी वो कितने थे, 8 से 6 घंटे, 6 से 8 घंटे, और जो लास्ट वाली स्टेज है हमारी 2 से 3 घंटे, क्योंकि उसमें दर्द क्या है, कॉन्ट्रैक्शंस हमें तेज आ रहे हैं, ठीक है, इसलिए सेकंड पे आ जाते हैं। देखिए ये है सर्विक्स इज नॉट एफेशिएटेड और डायलेटेड, ये सर्विक्स है बिल्कुल भी ओपन नहीं है, बिल्कुल बंद है, ठीक है। ये यूट्रस है और बच्चा किसमें है, एमनियोटिक सैक में है। Next cervix is effaced 1 centimetre dilate, ये थोड़ी सी ओपन हुई है, ठीक है, डायलेट हुई है 1 सेंटीमीटर। अगर हम इसमें अगर पर वेजाइना हम इंसर्ट करेंगे तो हमारी 1 फिंगर जाएगी, ठीक है, तो 1 finger is equal to 1 centimetre dilate, ठीक। नेक्स्ट फिर हमारी कितनी हो गई, 5 सेंटीमीटर डायलेट हो गई। फिर हमारी कितनी फुली डायलेट हो गई, देखिए पूरा, ठीक है। सर्विक्स कहाँ थी, बिल्कुल बंद थी, ये वाला एरिया क्या है, बिल्कुल बंद, और वहां जाके क्या हो गया, 10 सेंटीमीटर डायलेट हो गई, मतलब ये क्या है, हमारी पूरी फर्स्ट स्टेज कंप्लीट हुई, ठीक। नेक्स्ट आ जाते हैं सेकंड स्टेज। सेकंड स्टेज में क्या है हमारा, this is stage when baby deliver, ये वो स्टेज है जिसमें कि बेबी की डिलीवरी होगी, ठीक है। In this stage cervix fully dilated, इसमें सर्विक्स फुली डायलेटेड है, इसमें हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ बेबी को डिलीवर करना है। In primi gravida, primi gravida मतलब जो फर्स्ट टाइम प्रेग्नेंट हुए हैं, this stage complete 2 to 3 hours, ठीक है। अगर प्राइमी ग्रेविडा है फिर भी इस स्टेज में वो 2 से 3 घंटे लेगी, ठीक है। अगर मल्टी ग्रेविडा है तो वो आधा घंटे में ही उसकी डिलीवरी हो जाएगी, ठीक है।
नेक्स्ट सेकेंड फेज में भी हमारे दो फेज होती हैं। Second stage of labour is completed into two phase. कौन कौन सी फेज है? प्रोपल्सिव और एक्सपल्सिव। प्रोपल्सिव में क्या कह रहा है? In this phase cervix is completely dilate and baby head touch pelvic floor. इसमें क्या होगा, जो बच्चा है वो अपनी पेल्विक फ्लोर में पोजीशन बनाएगा, पहले बिल्कुल एडजस्ट होगा, ठीक है। ऐसा नहीं है पहले तो बच्चा क्या था, मूव कर रहा था, मूवमेंट कर रहा था, ठीक है, जब तक क्या हो रहा था, सर्विक्स डायलेट हो रही थी। अब सर्विक्स जब डायलेट हो गई, टेन सेंटीमीटर हो गई, तो बच्चे अपने हेड को फिक्स करेगा, ठीक है। तो प्रोपल्सिव फेज में क्या होगा, बच्चा अपने हेड को फिक्स कर लेगा, ठीक है। क्या रहा है, टच पेल्विक फ्लोर, जो पेल्विक फ्लोर है वहां पे टच कर लेगा, क्लियर। नेक्स्ट एक्सपल्सिव में in this phase baby head come out, जो बेबी का सिर है वो बाहर आएगा एंड बेबी पुश आउटसाइड, और बच्चा भी जोर लगाएगा। माँ तो जोर लगाई लग, लगाएगी, ठीक है। माँ क्या करेगी, बच्चे को बाहर निकालने के लिए जोर, और बच्चा भी अंदर से जोर लगाएगा बाहर निकलने के लिए, ठीक है। तो जब ही तो बच्चे की डिलीवरी होगी। तो इस तरीके से देखिए, सबसे पहले बच्चे का क्या आ रहा है, हेड। तो इसमें जो जब माँ की डिलीवरी होती है तो बहुत सारी पोजीशंस होती हैं बच्चे की, ठीक है। ये कौन सी है, ये है वर्टेक्स पोजीशन। वर्टेक्स पोजीशन में जिसमें कि बच्चे का जो सिर है वो नीचे की तरफ होता है। एक होती है ब्रीच, ब्रीच प्रेजेंटेशन, जिसमें बच्चे के जो पैर हैं वो आगे की तरफ होते हैं, ठीक है। ऑब्लिक ट्रांसवर्स पोजीशंस भी होती है जिसमें बच्चा बिल्कुल टेढ़ा होता है, ना ही उसके सिर आ रहे होते हैं और ना ही उसके पैर आ रहे होते हैं, ठीक है। तो बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, पर इसमें किस पेशेंट, किस कंडीशन में बच्चा, वर्टेक्स में, ठीक। वर्टेक्स की जो पोजीशन होती है तो बच्चा क्या है, normal delivery के लिए सबसे बेस्ट पोजीशन होती है। तो सबसे पहले इसका क्या होगा, हेड आउट होगा, ठीक है। हेड क्या है, सबसे पहले हेड क्या होगा, फिक्स होगा। फिक्स होने के बाद बच्चे अपने हेड को रोटेट करेगा और बाहर की तरफ पुश करेगा, ठीक है। देखो ये बच्चा क्या कर रहा है, अपने हेड को बाहर की तरफ पुश कर रहा है। देखिए इधर ये अपने हेड को बाहर की तरफ पुश कर रहा है। अब इसका क्या हो गया, हेड तो बाहर आ गया, ठीक है। अब क्या करेगा ये एंटीरियर शोल्डर, अपने शोल्डर को रोटेट करेगा और सबसे पहले जो बाहर वाला शोल्डर है उसको निकालेगा, ठीक है। फिर उसके बाद पोस्टीरियर शोल्डर, फिर पीछे वाले शोल्डर को निकलेंगे। मतलब इस तरीके से भाई रास्ता तो उतना ही है, हमें एडजस्ट करके निकालना है। सबसे पहले उसके बेबी को हेड को निकालना है। हेड को कैसे निकालेंगे, उसके दोनों कानों से साइड से बच्चे को थोड़ा सा पुश करेंगे। तो सबसे पहले उसका एंटीरियर शोल्डर को निकालेंगे, फिर उसके पोस्टीरियर शोल्डर को निकालेंगे। फिर दोनों ही निकलने के बाद बच्चा पूरा आउट हो जाएगा। बच्चे को कहाँ रखना है, माँ के पेट पे रखना है, ठीक है। माँ पे पेट पे रखने के बाद उसके साथ में अम्बिलिकल कॉर्ड भी है, ठीक है। तीस से 30 सेकंड तक बच्चे में बिल्कुल ब्लड सप्लाई जाने देंगे। उसके बाद कोचार फॉर्सेप से अम्बिलिकल कॉर्ड को क्या करेंगे, हम क्लैंप कर लेंगे, ठीक है। तो सेकंड स्टेज में क्या हो गया, हमारी बच्चे की डिलीवरी हो गई, क्लियर। लास्ट हमारी स्टेज बचती है थर्ड। अब थर्ड स्टेज में जब बच्चे की हमारी डिलीवरी हो गई, अब बच्चा क्या, सॉरी, अब बचा हमारा क्या, प्लेसेंटा। प्लेसेंटा क्या था, जो बच्चे की आवल नाल है, ठीक है, जिसको हम आवल नाल बोलते हैं। बच्चे की नाभि से एक कॉर्ड अटैच रहती है, इसी से प्लेसेंटा से बच्चे को न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, ब्लड सप्लाई इसी के थ्रू मिलती है, ठीक है। तो अब ये क्या है, थर्ड स्टेज, लास्ट स्टेज, ये क्या है, this stage start after the birth of the baby. बच्चे के बर्थ के बाद ये स्टार्ट होती है। क्या करते हैं इसमें, it complete after delivery of placenta. इसमें क्या होगा, जो प्लेसेंटा है उसकी डिलीवरी होगी, मतलब उसको बाहर निकालेंगे, ठीक है। This stage take 15 minute time. ये स्टेज कितना टाइम लेगी, 15 मिनट लेगी। क्यों? क्योंकि जैसे ही बच्चे की डिलीवरी हुई, ठीक है, हमने अम्बिलिकल कॉर्ड को कट किया, बच्चे को रेडिएंट वार्मर में या मशीन में रखा, ठीक है, उसके बाद इसको जो प्लेसेंटा है ये अपने आप सेपरेट होगा, ठीक है। 10 से 5 मिनट हम उसको देंगे तो ये प्लेसेंटा क्या है, अपने आप सेपरेट होगा। इस कंडीशंस में क्या होता है, अगर हम इसको खुद खींचने की कोशिश करते हैं तो ये जो प्लेसेंटा है वो रप्चर होने के चांस रहते हैं, ठीक है। इसकी मेम्ब्रेन्स अलग-अलग हो जाती हैं, फिर और ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, ब्लीडिंग होने के चांस हो सकते हैं, बहुत सारी कंडीशंस हो सकती हैं। तो इसीलिए पहले हम इसको सेपरेट होने देंगे, तब ये अपने आप ही हम कॉर्ड ट्रैक्शन की मदद से हम इसको बाहर निकालेंगे, ठीक है। तो अब देखिए इस वीडियो में हमने पूरी तीनों स्टेज के बारे में पढ़ा, तो एक बार समरी बता देती हूँ। सबसे पहले लेबर स्टार्ट हुआ, ठीक है, इसके अंदर मेम्ब्रेन्स थी, उसके बाद इफेसमेंट हुआ सर्विक्स का, ठीक है, सर्विक्स थोड़ी सी ओपन हुई, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी ओपन हुई। फिर यहाँ पे आके क्या हो गई, सर्विक्स पूरी ओपन हो गई, बच्चे ने अपना हेड रोटेट किया, ठीक है। बच्चा इस टाइम कैसे था, इस पोजीशन में था, बच्चे ने देखो अपना हेड कैसे किया, रोटेट किया, head is rotated, partially extended and now present membranes are ruptured. जो अंदर बैग था, ठीक है, एमनियोटिक फ्लूइड था, बैग मेम्ब्रेन थी, वो रप्चर हो गई, हेड रोटेट हो गया। अब क्या होगा, हेड बाहर निकलेगा, head is almost delivered, head क्या है, बाहर की तरफ निकल रहा है, ठीक है। हमने हेड की डिलीवरी करी, हेड की डिलीवरी करने के बाद शोल्डर की डिलीवरी हुई, ठीक है, शोल्डर निकाला, पहले एंटीरियर फिर पोस्टीरियर, ठीक है। निकालने के बाद क्या होगा, बच्चा निकल गया, उसके हमने क्या करा, अम्बिलिकल कॉर्ड को कट करा, अम्बिलिकल कॉर्ड कट करने के बाद हमने क्या करा, प्लेसेंटा को रिमूव किया।
Placenta has begun to separate from uterus. पहले सेपरेट होने देंगे तब उसको हम रिमूव करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने पूरा डिटेल से स्टडी करा है, एक एक स्टेप को अच्छे से पढ़ा है कि किस स्टेप में क्या होता है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करें। Thank you.